namaskar doston, सर्दियों का मौसम आते ही आपने ये बथुए का साग ज़रूर देखा होगा। बाज़ारों में भी यह बिकता है और गांव में तो खेतों में गेहूं के साथ, सरसों के साथ बहुत मात्रा में होता है। लाजवाब स्वाद के साथ साथ पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इसमें vitamin B two, B three, B five, vitamin C, calcium, magnesium, phosphorus, लोहा, पोटेशियम, सोडियम सभी तत्व पाए जाते हैं। सर्दियों के मौसम में कई बार हमें यूरिन में इन्फेक्शन हो जाता है, क्योंकि प्यास तो लगती नहीं, इस वजह से हम पानी पीते भी नहीं हैं और पानी की कमी के वजह से हमारे जो यूरिन है वहाँ इन्फेक्शन फैल जाता है और हमें जलन और दर्द महसूस होने लगता है। इस हालत में हमें बथुए का साग ज़रूर खाना चाहिए। बथुए के साग खाने से हमारे जो शरीर में कमी रहती है वह भी पूरा हो जाता है और इन्फेक्शन भी ख़त्म हो जाता है। अगर आप चेहरे पर कील मुहासे से परेशान हैं तो बथुए का साग खाना शुरू कर दें, क्योंकि इसके रस में vitamin B two, B three, B five, vitamin C, calcium पाए जाते हैं, जो चेहरे पर किल मुहासे, दांत खाज, खुजली से छुटकारा दिलाते हैं। दोस्तों, पीरियड प्रॉब्लम से यदि आप परेशान हैं तो बथुआ खाना शुरू कर दें। इसमें विटामिन डी पाया जाता है, जो पीरियड प्रॉब्लम को ठीक करने में सहायक है। बथुए का प्रतिदिन सेवन से गुर्दे की पथरी से भी बचा जा सकता है। अगर किसी भाई बहन को गुर्दे में पथरी है, वह भी बथुआ बिल्कुल नियमित खा सकते हैं। बथुआ आपके पाचन यंत्र को भी बहुत मजबूती प्रदान करता है, जो आपके खाने को पचाने में सहायक होता है और आपको कब्ज जैसी बीमारी से भी छुटकारा दिलाता है। अगर आप बथुए का उबला हुआ पानी पिए तो ख़राब लीवर भी आपका ठीक हो जाएगा। और दोस्तों, इस बथुए का उपयोग करने के लिए आपको किसी भी डॉक्टरी सलाह लेने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल निरापद है और बगैर डॉक्टरी सलाह के आप बथुए का डेली सेवन करें। और अगर आप बथुए की सब्जी रायता बना रहे हैं दही के साथ या छाछ के साथ, तो क्या पूछना, वह और भी कई तत्वों से भर जाएगा। आप उस तरीके से भी उसका सेवन कर सकते हैं। आपको ध्यान रहे कि आप जब भी बथुए का सेवन कर रहे हैं तो आप दिन में ही करें, दोपहर के भोजन में उसका उपयोग करें, रात्रि में ना खाएं, क्योंकि आप अगर ठंड में और ठंड खाएंगे तो आपको समस्या भी हो सकती है। इसलिए आप दिन में ही उसका प्रयोग करें, रात्रि में बथुए का साग ना खाएं।
अगर आप बथुए के रस में नमक मिलाकर उसका सेवन करते हैं तो अगर पेट में कीड़े हैं या किसी बच्चे के पेट में कीड़े बन रहे हैं तो वह भी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। इस तरह से बथुए के बहुत सारे उपयोग हैं दोस्तों। बस आप नियमित बथुए का साग खाना शुरू करें, आपको बहुत ही लाभ और बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। गर्भवती महिलाओं को भी बथुए का साग रोज़ खाना चाहिए। एक सीमित मात्रा में खाएं, बहुत ज़्यादा ना खाएं जिससे आपको किसी तरह का नुकसान हो, क्योंकि इसमें जो कैल्शियम की मात्रा है और जो लोहा आयरन की मात्रा है वह गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत ज़रूरी है। तो आप सभी को बच्चों से लेकर बड़ों तक बथुए का सेवन ज़रूर करना चाहिए। सर्दी के मौसम में अगर किसी के घर बथुए उपयोग है उप, उपलब्ध हैं तो इस तरह के फूल आ गए हैं तो डंठलों को तोड़ दें। जैसे ही डंठल टूट जाते हैं उसके बाद उसमें से नए बथुए फिर से आ जाते हैं। दोस्तों आज इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।